Hello everyone, welcome back to my channel Indian food Ayodhya. जय माता दी फ्रेंड्स। आज मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही इजी रेसिपी करेले की सब्जी। सुनकर ही लगता है कि बहुत कड़वी बनी होगी, लेकिन जिस तरीके से मैं बनाने वाली हूँ, अगर आप भी उस तरीके से बनाते हैं तो बिल्कुल भी कड़वी नहीं लगेगी और बच्चे भी इस रेसिपी को बहुत ही प्रेम से खाएंगे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें करेले को काट लेना है। तो पहले ही से ही हमने करेला धुल लिया था, तब काटा था। अब इसमें हमने डाल दिया है एक चम्मच नमक और नमक डालकर अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर देंगे। तो इस रेसिपी को फ्रेंड्स लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, आपकी रेसिपी बहुत टेस्टी बनेगी अगर आप लास्ट तक वीडियो को देखते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने इस तरीके से नमक पूरे करेले में मिक्स कर दिया है और अब हम इसे ढककर लगभग 10 मिनट तक छोड़ देंगे, जिससे कि करेले से पानी निकल जाए, जो कड़वा पानी होगा वो निकल जाएगा। अब हमें चार प्याज काट लेना है, उसके बाद तेल डालकर अच्छी तरीके से इसे फ्राई कर लेना है। बिल्कुल सुनहरा होने तक हम इसे फ्राई करेंगे, प्याज को गलाएंगे नहीं। देखिए एक एक प्याज थोड़ा अलग अलग रहेगी, इस तरीके से हमें इसे फ्राई करना है। तो हम इसे हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो जिससे प्याज गलेगी भी नहीं और अच्छी तरीके से सुनहरी हो जाएगी। और ये देखिए प्याज कितनी अच्छी तरीके से सुनहरी हो गई है। और देखिए एक एक प्याज के लच्छे अलग अलग हैं, बिल्कुल भी गले नहीं हैं। अब हम इसे तेल से निकाल लेंगे। तो बिल्कुल डिफरेंट स्टाइल में हम इस रेसिपी को फ्रेंड्स बनाने वाले हैं, तो आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो हम सारे प्याज को पहले निकाल लेते हैं। और ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से फ्राई हुआ है। तो 10 मिनट हो गए हैं। अब हम क्या करेंगे, करेले का पानी निचोड़ देंगे। तो अगर आप इसे 15-20 मिनट तक रखेंगे तो और भी ज़्यादा पानी निकलेगा। तो मुझे थोड़ा सा जल्दी है तो मैं जल्दी जल्दी में सिर्फ 10 मिनट ही इसे मैंने रखा है। और देखिए हाथों से अच्छी तरीके से दबाकर इसका पानी निचोड़ देंगे। तो पहले मैं सारा पानी इसका निचोड़ लेती हूँ। और ये देखिए 10 मिनट में ही कितना पानी निकल रहा है इसमें से। तो इससे करेले कड़वे नहीं होते हैं। तो इस टेक्निक को ज़रूर ट्राई करिएगा। तो देखिए इतना ही पानी अभी निकला है इसमें से। तो 10 मिनट में बहुत ज़्यादा इसमें से पानी नहीं निकल पाया है। अगर आप और टाइम तक रखते हैं, थोड़ा सा और ज़्यादा देर रखेंगे तो अच्छी तरीके से पानी निकल जाएगा। अब हमें फिर से तेल गरम कर लेना है। तो तेल थोड़ा सा ज़्यादा ही गरम करेंगे। तो हमने तीन चम्मच लगभग तेल लिया है। अब उसमें लहसुन डाल दिया है काट कर और लहसुन को थोड़ा सुनहरा होने तक भून लेंगे। ये देखिए लहसुन अच्छी तरीके से पक गया है। अब इसमें हमें करेला डाल देना है और करेले को अच्छी तरीके से हम मिक्स करेंगे।
और फ्रेंड्स, इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको भी ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। आप इसी तरीके से बनाने लगेंगे क्योंकि बिल्कुल भी कड़वा नहीं लगेगा ये। तो मेरी गारंटी है कि ये कड़वा नहीं लगेगा क्योंकि मैंने इसे बनाया और ट्राई किया। उसके बाद मैं इस रेसिपी को आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ। तो देखिए पाँच मिनट तक धीमी आंच पर हम इसे छोड़ देंगे क्योंकि हमें बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं डालना है। तो हम धीमी आंच पर पूरी रेसिपी तैयार करेंगे और इसे ढक देंगे। थोड़ी देर बाद फिर इसे ढक्कन हटाकर अच्छे तरीके से चला देंगे जिससे कि तली में चिपकने ना पाए और धीमी आंच पर हम पकाएंगे। तो जब तक करेले पक रहे हैं, चलिए मसाला तैयार कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मसाले में हमने लिया है धनिया साबुत और उसके बाद एक चम्मच लिया है सौंफ और आधा चम्मच मेथी और दो चुटकी लिया है जीरा और आधा चम्मच मंगरेल और कुछ दाने हमने मूंगफली के भी लिए हैं। तो मूंगफली का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है करेले में, आप ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, बहुत ही स्वादिष्ट ये मसाला तैयार हो जाता है। तो सबसे पहले हमने मूंगफली को भून लिया है। अगर आपके पास भुनी हुई मूंगफली हो तो आप लास्ट में डालिएगा, पहले सारे मसाले को भून लीजिएगा, उसके बाद इसमें मूंगफली भी डालकर हल्का सा गर्म कर लीजिएगा। तो सारे मसाले को अच्छी तरीके से भूनकर ठंडा करेंगे, उसके बाद पीस लेंगे हम। तो मसाले भून गए हैं। अब दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने लिया है एक कच्चा आम। अगर आपके पास आम ना हो तो आप नींबू का रस ले सकते हैं या फिर अमचूर पाउडर ले सकते हैं। तो हम कच्चे आम को कद्दूकस करेंगे और इसे करेली में डालेंगे। तो पहले मैं इसमें खटाई भी डालती थी, खटाई से भी बहुत अच्छा करेला बनता है। तो मेरे पास खटाई नहीं है तो मैंने आम ही डाला है। आम से भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है, एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। तो एक आम को हमने कद्दूकस कर लिया है, बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, हल्का सा खट्टापन हो जाएगा, बस इतना ही आम हमें इसमें डालना है। और देखिए फ्रेंड्स, करेला कितनी अच्छी तरीके से पक गया है। तो धीमी आंच में हमने इसे पकाया है और इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इस तरीके से अगर हम इसे पकाते हैं। और अभी हमने इसमें नमक भी नहीं डाला था, तो नमक थोड़ा सा हिसाब से ही डालिएगा क्योंकि मैंने पहले भी इसमें नमक डाला था, तो नमक कम ही डालेंगे क्योंकि थोड़ा सा ही पानी निकला था, तो ज़्यादा नमक इसमें से नहीं निकला था। तो थोड़ा नमक डालेंगे, उसके बाद बाद में चेक करके कम होगा तो फिर से डाल सकते हैं, लेकिन पहले से ही ज़्यादा नमक नहीं डालेंगे। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे आम और आम को भी अच्छी तरीके से करेले के साथ मिक्स करेंगे। तो कद्दूकस करके डालने से फ़ायदा ये होता है कि पूरे करेले में बराबर से आम का फ्लेवर आ जाता है। और फिर से हम इसे ढककर पाँच मिनट तक पका लेंगे। तो आम भी पक जाएगा करेले के साथ। और फ्रेंड्स, मसाले में हमने एक चम्मच हल्दी पाउडर भी डाल दिया था, जिससे कि थोड़ा सा कलर अच्छा हो जाए देखने में भी। आप इसमें बिना हल्दी के भी बना सकते हैं, तो मैंने इसलिए डाल दिया कि देखने में थोड़ा सा और भी अच्छा लगेगा।
और करेला हमारा पक चुका है। मैं आपको दिखाती हूँ कितनी अच्छी तरीके से पक गया है। ये देखिए, अब हम इसमें डाल देंगे प्याज। तो जो हमने फ्राई करके प्याज रखा हुआ था तो हम लास्ट में डालेंगे, जिससे कि करेले में इसका फ्लेवर अच्छे तरीके से आए। अगर हम पहले ही डाल देते तो करेले से पहले प्याज गलकर कढ़ाई के तली में चिपक जाती है, तो जो जली जली सा टेस्ट आता है। तो इस तरीके से अगर आप बनाएंगे तो एक एक प्याज अलग-अलग भी रहेगी, देखने में भी टेस्टी लगेगा और करेले के साथ हम खाएंगे तो हल्का सा मीठापन होगा और आम से थोड़ा सा खट्टापन होगा और मसाले बहुत अच्छा फ्लेवर लेकर आएंगे। तो देखिए, अब हम इसमें मसाले डाल देते हैं। तो लगभग तीन से चार चम्मच मसाले इसमें डाल देंगे। जितनी अच्छे तरीके से हम मसाले डालेंगे करेले हमारे उतने ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेंगे। और मसाले डालकर फिर हम अच्छी तरीके से इसे मिक्स करेंगे। तो अभी हम इसे थोड़ा सा और भी भूनेंगे। तो अभी हमारी रेसिपी तैयार नहीं हुई है, थोड़ा सा तो टाइम देना ही पड़ेगा। अगर कोई भी रेसिपी अच्छी बनानी हो तो उसमें थोड़ा सा इफ़ेक्ट लगाना पड़ता है। तो हमने अच्छे तरीके से मसाले को मिक्स कर दिया है। अब हम इसे ढक देते हैं और पाँच मिनट तक फिर छोड़ देते हैं धीमी आंच पर। और देखिए, जिसे मसाले हल्के से तली में लग जाते हैं और करेले में सारा फ्लेवर भी मसाले का आ जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, कितनी आसानी से और कितनी टेस्टी सब्जी बनकर तैयार हो गई है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। फ्रेंड्स, अगर ज़रा सा भी आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और मैं आपको रेसिपी सर्व करके भी दिखाऊंगी कि कितनी ज़्यादा स्वादिष्ट ये सब्जी बनी है। जो लोग करेला नहीं खाते हैं वो भी मांग मांग कर खाएंगे अगर आप इस तरीके से करेला बनाते हैं तो। और तेल भी कितना कम लगा आपने देखा, मैंने इसे फ्राई नहीं किया है करेले को। तो कम तेल में और कम सामान से भी आप बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी बनाकर तैयार कर सकते हैं। और ये देखिए, आप इसका फाइनल लुक देख सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनकर तैयार हुई है और बिल्कुल मसाले में लिपटी हुई सब्जी है। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा। Thanks for watching. जय माता दी।